हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं Balapir Electronics चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों हमारे पास एक सैमसंग कंपनी का सीआरटी टीवी है और यह दोस्तों 21 इंची का सीआरटी टीवी है और हम इस टीवी में दोस्तों हम आपको बताएंगे Service mode open करने के विषय में, ठीक है। यही दोस्तों हम इसमें सिखाएंगे आपको कि इस टीवी का हम Service mode kaise open करेंगे और कैसे सेटिंग करेंगे, इसी के विषय में दोस्तों हम डिटेल रूप से सीखेंगे, ठीक है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपसे सादर प्रार्थना करता हूं कि अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी बटन को टच कर नोटिफिकेशन ऑल करें ताकि आपको नए वीडियो का मैसेज दोस्तों हमेशा मिलते रहे। इस टीवी का हम Service mode kaise open करते हैं उसके विषय में दोस्तों समझिए। तो सबसे पहले दोस्तों हम टीवी को चालू करते हैं, टीवी में पावर देते हैं, सप्लाई देते हैं और टीवी स्टार्ट कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों हम आपको आगे का प्रक्रिया बताएंगे। तो देखिए दोस्तों हम टीवी में सप्लाई दे दिए हैं, टीवी हम स्टार्ट कर दिए हैं। हम ए भी डीटीएच से कनेक्ट अभी इसको नहीं किए हैं, ठीक है। तो देखिए दोस्तों टीवी हमारा स्टार्ट हो गया, यहाँ पर नो सिग्नल लिखा हुआ आ गया है। तो टीवी दोस्तों हमारा नो सिग्नल दिखा रहा है, ठीक है, देख रहे हैं। टीवी स्टार्ट है कि नहीं उसके विषय में दोस्तों समझिए। तो सबसे पहले टीवी को हम चैनल पर सेट करते हैं। देखिए चैनल पर सेट हो गया हमारा, ठीक है, ये चैनल पर टीवी सेट है। अब दोस्तों सबसे पहले हम टीवी को ऑफ करेंगे, बंद करेंगे Service mode open करने के लिए। कैसे? तो रिमोट से टीवी को बंद करना है। Service mode अगर ओपन करना है तो सबसे पहले आप सप्लाई देकर टीवी को चालू कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों सप्लाई देते ही टीवी जब चालू हो जाएगा तो रिमोट से, टीवी का रिमोट से टीवी को बंद करना है, ये पावर बटन से। तो चलिए हम पावर बटन से टीवी पहले बंद करते हैं। तो पावर हमने बंद कर दिया। अब दोस्तों हमको Service mode open करना है। इसका कौन कौन बटन दबाना है कि Service mode open हो जाएगा। तो देखिए ये रिमोट है। सबसे पहले दोस्तों हमको इन्फो दबाना है, उसके बाद मेनू दबाना है, मेनू के बाद दोस्तों म्यूट दबाना है और म्यूट दबाने के बाद दोस्तों हमको पावर ऑन कर देना है। जल्दी जल्दी करना है दोस्तों, ऐसे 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 ऐसे। देखिए हम इन्फो दबाएं, मेनू दबाएं, म्यूट दबाएं, पावर ऑन। तो जो जैसे ही दोस्तों हम पावर ऑन करेंगे यह तीनों बटन दबा के, तो दोस्तों हमारा टीवी की स्क्रीन पर Service mode open हो जाएगा और खुला हुआ Service mode खुला हुआ नजर आएगा। चलिए दोस्तों अब आपको दिखाते हैं। देखिए हम यहां से दबाते हैं, देखिएगा Info menu mute power on. तो दो, दोस्तों हम पावर ऑन कर दिए, ठीक है। अब देखिए दोस्तों हमारा फैक्ट्री लिखा हुआ आ जाएगा, Service mode open हो जाएगा। टीवी के स्क्रीन पर Service mode लिखा हुआ आ जाएगा। जैसे ही दोस्तों देखिए टीवी जैसे ही दोस्तों स्टार्ट हुआ हमारा Service mode यहाँ पर दिखा रहा है सारा एडजस्टमेंट, ठीक है। आप समझ गए हैं कि Service mode open हो गया। अब आगे का पेज खोलने के लिए दोस्तों हमको कैसे आगे का पेज खोलेंगे, तो दोस्तों ये देखिए ये ऊपर और ये नीचे, तो हम नीचे आएंगे, इसमें ये ऑप्शन है, हमको नीचे आना है डिफ्लेशन में, हमको तो हम नीचे आएंगे डिफ्लेशन में। और आगे यहाँ आने के बाद दोस्तों देखिए ये इंटर बटन है या ओके बटन, हम इसको दोस्तों ओके करेंगे। तो देखिए हम जैसे ही ओके करें तो हमारा आगे का पेज दोस्तों खुल गया। अब इसको हम पीछे जाने के लिए दोस्तों देखिए मेनू बटन दबाना है। मेनू बटन दबाएं तो जहां पर हम थे वहां पर आ गए। अब दोस्तों हम नीचे आएंगे एडजस्ट एक में, एडजस्ट एक में यहाँ आने के बाद दोस्तों हम ओके बटन दबाएंगे तो इसका दोस्तों पेज खुल जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों हम मेनू बटन दबाकर बैक जाएंगे तो देखिए हम जहां थे वहां आ गए। अब दोस्तों हम एडजस्ट टू में आएंगे और इसको दोस्तों ओके करेंगे तो देखिए दोस्तों इसका पेज खुल गया। वैसे ही दोस्तों सारा का पेज खुलते हुए जाएगा और मेनू बटन दबाएंगे तो दोस्तों हम बैक चले जाएंगे। तो हमको दोस्तों सेटिंग यहीं पर करना होता है डिफ्लेशन में, ठीक है। तो हम दोस्तों यहीं पर सेटिंग करेंगे। तो क्या सेटिंग करना है दोस्तों, तो हमको थोड़ा सा यह पिक्चर जो है हमको बाएं ला, बाएं लाना है, दाएं दोस्तों ज्यादा चल गया है। अभी दोस्तों आपको दिखाते हैं। पहले सबसे पहले दोस्तों हम ये जो ऊपर वाला जो फर्स्ट नंबर है स्क्रीन, इसको दोस्तों हम ओके कर लेते हैं, खोल लेते हैं इसका पेज। तो सबसे पहले दोस्तों टीवी को हम ए भी सेलेक्ट करते हैं। तो देखिए टीवी हम ए भी में सेलेक्ट कर लिया। अब दोस्तों हमको यहाँ पर डिफ्लेशन में जाना है, ठीक है। यहाँ आने के बाद दोस्तों हम इसको ओके करेंगे, ओके कर लिए। अब यहाँ से देखिए दोस्तों कौन कौन सेटिंग होता है। तो ये जो आप भी वाला देख रहे हैं, भी वाला जो भी निशान है दोस्तों, ये भी से दोस्तों हम हाइट को सेट करते हैं, ठीक है। चलिए अब डीटीएच चालू करते हैं। तो डीटीएच चालू करके इसमें सिग्नल देते हैं, तभी तो दोस्तों आपको पिक्चर समझ में आएगा। देखिए, ठीक है। अब ये जो हमारा भी है, ये जो भी है ये 26 है, भी एम पी 26 है, भी एम पी ये 26 है।
We need to just check that because that is just one category lower
इसको दोस्तों बढ़ा कर देखते हैं। तो, तो बढ़ाने और घटाने के लिए दोस्तों ये बा, ये बाएं और ये दाएं बटन से दोस्तों बढ़ाते हैं और घटाते हैं नंबरिंग इसका।
factory model.
26 है, इसको दोस्तों चेंज करते हैं।
So final attempt here for the athlete out of Hong Kong, China.
तो देखिए दोस्तों हाइट हमारा ऊपर नीचे जा रहा है, हाइट दोस्तों बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है इसका। देखिए हम दबाए हुए हूँ, देखिए कितना बढ़ गया, ठीक है। चलिए दोस्तों इसको कम करते हैं, 26 पे था 26 पे ला देते हैं।
26 पे था दोस्तों, इसको 26 करेंगे, 26 हो गया।
And comes up short, and that will be his competition. So disappointing.
अब दोस्तों हमको पिक्चर इधर की ओर लाना है।
Just never got into the rhythm, but never really looked comfortable.
अब दोस्तों हमको मेनू बटन दबाना है यहाँ पर। ये तो हम सेटिंग कर लिए, मेनू बटन दबाते हैं, जहाँ थे वहाँ आ गए।
Hope he can defend the case often with high jump.
हमको दोस्तों हॉरिजॉन्टली अभी पिक्चर सेट करना है।
See it at the highest level in the sport often athletes coming up short only to go on, jump regularly the following weekend and winning.
और दोस्तों देखिए हम नीचे आएंगे वी शेप में, तो इसका दोस्तों नंबरिंग चेंज करेंगे तो दोस्तों देखते हैं पिक्चर कहाँ जाता है, ऊपर जाता है कि नीचे।
In the weekend there they can be able to qualify. So three failed attempts at 177.
तो इसको दोस्तों चेंज करने से पिक्चर नीचे की ओर जा रहा है, ठीक है। चलिए इसको बैक करते हैं। अब आते हैं हम ये में, यहाँ पर एच स्विफ्ट में, तो इसको दोस्तों 48 है, तो इसको घटा कर देखते हैं।
From the athletes out of the People's Republic of China, and that is a really good first up performance.
तो देखिए घटाने पर दोस्तों पिक्चर हमारा इधर की ओर आ रहा है, बाएं की ओर। आपको दिखाते हैं, देखिए ये देख लीजिए है, ये, ये कितना में है और ये कितना में है।
Yanan Zhao.
जगह दोस्तों स्पेस देखिएगा। अभी दोस्तों देखिए हम बढ़ा के दिखाते हैं, 41 है, तो देखिए हम बढ़ा रहे हैं इसको, तो दोस्तों पिक्चर हमारा दाएं की ओर चला गया है और ये बाएं से दोस्तों हमारा 1 से 1.5 इंच कट रहा है।
So exciting to come into this competition at 1 metre 82. Of course, they can choose what height they want to come in at. If you get a bit too ambitious, you end up coming up short, well, you get just the three attempts.
अब इसको दोस्तों हम कम करते हैं नंबरिंग, तो देखिए दोस्तों पिक्चर हमारा सेम साइज में आ रहा है। हम इसी को दोस्तों सेट करना था, दोनों दोस्तों बराबर रखना है। ये दोस्तों हमारा दोनों पॉइंट इसका बराबर हो गया है, इधर से भी आधा इंच और इधर से भी आधा इंच दोस्तों कट रहा है।
T64 final,
तो ये दोस्तों हमारा सही हो गया है। अब चलिए दोस्तों हम इसको बैक करते हैं, तो बैक कर दिए, ठीक है।
too far away.
अब सबसे पहले डीटीएच का सेटिंग जो है दोस्तों हटाते हैं।
From Texas, affected by the differences.
देखिए बैक आ गए हैं, समझ गए हैं आप।
So,
वैसे ही दोस्तों नीचे आएंगे तो इसमें भी दोस्तों सेट होगा, इसका 31 है तो इसको दोस्तों चेंज करते हैं, घटा बढ़ा के देखते हैं। तो ये दोस्तों घटाने, घटाने से पिक्चर नीचे की ओर आ रहा है, ऊपर वाला पोर्शन नीचे आ रहा है, तो इसको दोस्तों हम ऊपर कर लेंगे,
Minima, Pranav Prashant Desai of India in seven, Tani Shunsuke of Japan in six.
ठीक है। ये ऊपर हो गया। चलिए दोस्तों इसको बैक करते हैं। इसको दोस्तों नंबरिंग चेंज करने से पिक्चर ऊपर से नीचे की ओर आ रहा था और यहाँ पर दोस्तों भी स्विफ्ट में को, को चेंज करने से नंबरिंग पिक्चर नीचे से ये नीचे वाला जो पोर्शन है नीचे जा रहा था, नीचे वाला जो पिक्चर आ रहा था वह नीचे जा रहा था।
Zarahini of Lebanon in five. Ryo Oshima of Japan will start in four.
यही दोस्तों सेटिंग होता है। चलिए इसको सबसे पहले डीटीएच अब बंद करते हैं। तो डीटीएच हम बंद कर दिए हैं, ठीक है। अब यहाँ से बैक आते हैं, ठीक है, बैक आ गए। अब दोस्तों देखते देखिए एडजस्ट वन को ओके करते हैं तो इसमें दोस्तों देखिए आर जी बी वगैरह कलर वगैरह सेट होता है। वैसे दोस्तों आपको सेट करने आता है तभी सेट कीजिए, नहीं सेट करने आता है तो आप Service mode open ना करें, अन्यथा दोस्तों अगर इधर उधर नंबरिंग हो जाएगा तो दोस्तों सेटिंग अगर आपका गड़बड़ा जाएगा तो फिर आपसे दोस्तों सेटिंग नहीं हो पाएगा। इसलिए दोस्तों सावधानी पूर्वक स्थिर से नंबरिंग चेंज कीजिए और सबसे पहले याद रखिए कि कौन सा पॉइंट पर कितना नंबर हम था और कितना चेंज किए हैं, कितना नंबर चेंज किए, ताकि दोस्तों यह आगे पीछे हुआ। ठीक है, चलिए इसको बैक करते हैं। मेनू बटन से बैक जाना है। ये देखिए एडजस्ट टू, इसको दोस्तों खोले तो देखिए इसका पेज खुल गया। वैसे ही दोस्तों आप जिसमें आपको ज़रूरत हो वही पेज खोलिए, अन्यथा दोस्तों पेज आगे व आगे खोलने का प्रयास नहीं कीजिए। ज़्यादातर दोस्तों यही सेटिंग होता है, डिफ्लेशन में ही दोस्तों सेटिंग किया जाता है। और इसको सेटिंग करने के बाद दोस्तों इसको सेव करने के लिए आपको टीवी बंद करना होगा, तभी दोस्तों सेव हो पाएगा। तो टीवी दोस्तों डायरेक्ट पावर कट कर दीजिएगा तो दोस्तों सेव नहीं होगा। आपको टीवी बंद करने के लिए दोस्तों टीवी ऑफ करने के लिए रिमोट से पावर ऑफ करना है, तब दोस्तों आप Service mode से बाहर निकलेंगे और जो भी आप सेटिंग किए थे वह दोस्तों सेटिंग आपका सेव हो जाएगा। देखिए हम पावर ऑफ करते हैं इसका, देखिए पावर ऑफ कर दिया, टीवी हमारा बंद हो गया। अब पुनः दोस्तों टीवी हम चालू कर लेंगे रिमोट से ही। उसके बाद दोस्तों हमारा Service mode open नहीं होगा। Service mode देखिए ओपन नहीं हुआ। यही दोस्तों इस टीवी का सेटिंग है। वैसे ही दोस्तों सेटिंग कीजिए। इसका मॉडल नंबर आपको दिखाते हैं। मॉडल नंबर का पिक्चर दोस्तों हम इसका लिख के रखे हुए हैं, आप दोस्तों ध्यान से देख लीजिए। इस टीवी का मॉडल नंबर है और इसमें जो सिस्टम आईसी लगा हुआ है वह दोस्तों सिस्टम आईसी है टीडीए बारह एक सौ छत्तीस, यही दोस्तों इसमें सिस्टम आईसी लगा हुआ है। ठीक है, तो इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो बाएं साइड अंगूठे के निशान को टच कर एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटी बटन को टच कर नोटिफिकेशन ऑल करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों आपको बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।